नमो बुद्धाय टच the लेक। भगवान बुद्ध ने धम्मपद में कहा है, फंदनंग चपलंग चित्तंग दुरखंग दुन्यवार्यं उजू करोति मेधावी उसुकारो व तेजनंग। अर्थात जैसे तीर चलाने वाला आँख को दबाकर बाण को सीधा चलाता है, वैसे ही योगी अपने मन को, अपने चंचल मन को या दुर्लभ मन को हमेशा सीधा कर लेता है। इस गाथा में तथागत बुद्ध बहुत बड़ा संदेश देते हैं और हम ये कहते हैं कि जिस प्रकार से एक तीर चलाने वाला बाण को सीधा रखता है और अपने टारगेट को हिट करता है, उसी प्रकार से हम लोगों को भी अपने मन को हमेशा देखना चाहिए, एक टारगेट पर, एक जगह पर फोकस करना चाहिए। हमारा मन बहुत ज़्यादा चंचल होता है, बहुत ज़्यादा चपल होता है। जैसे ही आप देखो कि हर जगह एक तरह से भाग जाता है और ये बहुत ज़्यादा चतुर भी होता है। ऐसा नहीं है कि आपको मना करेगा ऐसा मत करो। उदाहरण के लिए जैसे ही हम सोचते हैं कि सुबह कहीं जाना है तो हम चार बजे उठने के लिए या पाँच बजे उठने के लिए हम कोशिश करते हैं और अलार्म लगा लेते हैं। और मन ये भी कहता है हाँ भाई लगा लो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पाँच बजे उठा दूंगा। तो अलार्म लगने से पहले भी कभी-कभी हम जाग जाते हैं या फिर जैसे ही अलार्म बजती है हम जाग जाते हैं। तो मन ने क्या किया, मन ने आपको पहले से ही बता दिया कि हमें पाँच बजे उठना है और उसी हिसाब से ये जो अलार्म भी हमने फिक्स कर लिया। जैसे ही हम उठते हैं वैसे ही मन दोबारा से क्या कहता है कि अरे यार पाँच मिनट के लिए सो जाते हैं, पाँच मिनट में क्या बिगड़ेगा। तो जैसे ही हम पाँच मिनट के लिए सो जाते हैं फिर देखो कि कभी सात बज जाते हैं, आठ बज जाते हैं। तो मन जो है मना भी नहीं करता है और जो है मना भी करता है। इसकी जो रूपता देखिए, एक प्रकार से इसकी कार्यशैली को देखिए, इतना चंचल है, कभी मना नहीं करेगा और कभी हाँ भी नहीं करेगा। तो ये इसकी खासियत होती है। हमेशा ये दूसरी जगह पर भाग जाता है, कहीं कहीं चला जाता है, किसी दूसरी जगह पर चला जाता है। जैसे ही सुंदर चीज़ देखी तो उसकी तरफ चला जाता है। जैसे ही हमने बुराई को देख लिया तो वैसे ही हमारे मन में ये लाने लगता है, बुराइयां पैदा करने लगता है। तो मन की जो स्थिति है या उसके जो जो कहा जाए उसकी जो प्रकृति है, नेचर है, बहुत ज़्यादा चंचल है, एक प्रकार से टिकाऊपन नहीं है, हमेशा भागता जाता है। तो इसलिए आखिर को हमको क्या करना चाहिए कि अपने इस चंचल चित्त को एक जगह पर रखने के लिए हमें हमें जो है क्या करना चाहिए कि दिन में हो सके तो कम से कम 10-15 मिनट ध्यान करना चाहिए। ध्यान के माध्यम से होता क्या है कि आप, ऐसा नहीं है कि जब आप ध्यान करेंगे तो उस समय आपका मन इधर उधर नहीं जा रहा है, उस समय भी मन आपका भटकता है। जैसे ही हम ध्यान की अवस्था में बैठते हैं तो उस समय आप देखिए कि बहुत सारे हमारे मन में विकल्प आते हैं, बहुत सारे विचार हमारे मन में आते रहते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से कितने पुरानी चीज़ें याद हमें आने लगती हैं। और अभी जब हम जागृत अवस्था में होते, जैसे अभी जाग रहे हैं या या फिर बात कर रहे हैं, तो उस समय मन में कुछ लग ही नहीं रहा है, केवल ये लग रहा है कि हम आपसे बात कर रहे हैं या हम ये किताब पढ़ रहे हैं। लेकिन जैसे ही थोड़ी देर के लिए आंख बंद करके बैठते हैं, वैसे ही ऐसा लगता है कि बहुत सारे जो विचारों की बमबारी हो रही, इतने ज़्यादा हमारे अंदर सुखद और और दुखद विचार आने लगते हैं। तो इनको केवल और केवल ध्यान के माध्यम से रोका जा सकता है। भगवान बुद्ध ने तभी तो कहा है कि आप अपने मन को परखिए, समझिए। और उन्होंने अपने मन को समझा और समझने के बाद जितने भी बुराइयां थीं, जितने भी हमारे क्लेश थे, वो धीरे धीरे उन्होंने कम किए। मन को आप उस तरह से भी समझ सकते हैं, जैसे कि आप देखें कि मान लीजिए कि आकाश देखिए, तो आकाश की स्थिति एकदम से क्लीन होती है, उसमें किसी प्रकार का कोई मैला नहीं होता है। और उस बादल को, उस उस आकाश को बादल धीरे धीरे ढक लेते हैं, तो वो काले बादल होते हैं, सफ़ेद बादल होते हैं। तो आकाश में कमी है ऐसा तो नहीं है, आकाश की प्रकृति एकदम क्लियर है, उसमें कोई भी बुराई नहीं है। उसी प्रकार से हमारे मन की स्थिति होती है, उसमें कोई भी मल नहीं होता है। लेकिन जो मल है, जो गंदगी है, वो क्या है? हमारे राग, द्वेष, मोह है। हम जैसे ही किसी को देखते हैं तो उसमें या तो उसके प्रति बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा आसक्ति पैदा कर लेते हैं, या किसी चीज़ को देखते हैं तो हमें वो ख़राब लगती है, हमारी आंखों को ठीक नहीं लगती है। तो जैसे ही वो हमें ठीक नहीं लगती, वैसे ही हमारा मन उस पर कहता है करे इस, इसके प्रति हमको गुस्सा करना है, इसके प्रति हमें क्रोध करना है, इससे दूर जाना है। तो इस प्रकार की मन में या तो लगाव पैदा हो जाता है या फिर हमें उससे क्या हो जाता है, गुस्सा पैदा हो जाता है। हालांकि ये मन की स्थिति नहीं है कि मन तो जैसे कि तैसा है वैसा ही देख रहा है। जैसे कि आप एक और उदाहरण के रूप में समझें, आप आईना को देखिए। आईना में जब हम देखते हैं तो आईना में हमारा चेहरा कैसा दिखता है? जैसा वैसे दिखता है। आईना की तो कोई कमी नहीं है। हमारे चेहरे पे अगर दाग है तो आईना में वैसा ही दिखेगा। फिर हम उसको लेकर के पहुंचने की कोशिश करते हैं कि ये दाग छूट जाए। ऐसा तो नहीं है कि अब आईने को पहुंचते हैं। आईना क्लियर है, उसमें कोई भी एक प्रकार से गंदगी नहीं है, वो जैसा का है वैसा दिखा देता है। उसी प्रकार से हमारा जो सत्य मन है, जो सच्चा मन है, उसमें किसी भी प्रकार की मिलावट नहीं होती है। लेकिन मिलावट हमारे मन में बहुत ज़्यादा बाहर से आ जाती है। बहुत सारी बुराइयां, बहुत सारे जो गुस्सा, क्रे, जो क्रोध है, या फिर हम प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन, या फिर बहुत सारे जो विचार हैं, ऊंच नीच का भाव, ये सब हमारे मन में आकर के बैठ जाता है और यही बुराई है। इसको हमको साफ करना है। केवल और केवल आप दिन में 10 से लेकर के 15 मिनट अगर बैठने लग जाएं, ध्यान लगाने लग जाएं, तो वो बहुत सारी बुराइयों को नष्ट कर सकता है। लेकिन हम कर कहाँ पाते हैं, हम ज़्यादातर ध्यान नहीं देते हैं। तो अपने मन को शुद्ध करने के लिए यही एक रास्ता है। और ख़ास करके जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो बहुत ज़्यादा है। कहते हैं कि हमको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, मन नहीं लग रहा है। मन क्यों नहीं लग रहा है कि हमारा जो एक एज ऐसी होती है उस समय हम बहुत सारी चीज़ों को देखना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर करना चाहते हैं, तो मन हमेशा उधर भाग जाता है। तो मन को इस प्रकार से भी समझना चाहिए। दूसरा एक इसकी प्रकृति को कैसे देखें कि मान लीजिए गिलास में आपने पानी रख लिया, तो गिलास में पानी जो एकदम साफ पानी, एकदम क्लीन वाटर, उस पानी में आप मिट्टी मिला दीजिए और मिट्टी जब मिलाएंगे फिर उसको क्या करें, चला दीजिए। तो चलाने के बाद क्या होगा कि वो पूरा का पानी, पूरा पानी जो गंदा दिखेगा, पूरा इसमें चलता हुआ दिखाई देगा। फिर उस गिलास को आप रख दीजिए। फिर जैसे ही आप गिलास को रखेंगे धीरे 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 जो गंदगी है, जो मिट्टी है, वो उसके नीचे बैठ जाएगी, तली पे बैठ जाएगी और साफ पानी जो है ऊपर रह जाता है। तो उसी प्रकार से जब हम ध्यान करते हैं, जब ध्यान लगाते हैं, तो हमारे अंदर जो बहुत सारा कचरा है, तो वो ध्यान लगाने से कचरा क्या होगा, वो छट जाएगा और मन जो है उसकी वास्तविक स्थिति को समझ लेगा, अच्छाई और बुराई क्या है। तो जैसे ही हम ध्यान लगाएंगे, जैसे ही हम अपने सांस पर ध्यान लगाते हैं, तो सांस पर ध्यान लगाते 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 मन जो है इधर उधर जो भटका हुआ है वो एक जगह पर आकर के बैठ जाता है। जब बैठ जाएगा तो उस समय आपका मन बहुत ज़्यादा संतुलित लगता है, बहुत अच्छा महसूस होता है। कोई भी आप जब किताब पढ़ेंगे तो आसानी से पढ़ सकते हैं। तो इसलिए आपको ये ध्यान जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ऐसा तो नहीं है कि केवल और केवल स्टूडेंट्स के लिए हो। आप देखें कि बिजनेस करने वाले लोग वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होते हैं। उसके अलावा जो हमारे नेता लोग होते हैं, तो मुझे नहीं लगता है कि वो जो कि रात में भी ठीक से सो पाते होंगे। उनके मन में आता हो अरे यार कहीं कल कोई विधायक न टूट जाए, कल ये मंत्री जो है छोड़ न दे, दूसरी पार्टी में न चला जाए, या हमारे पार्टी को ये न हो जाए वो न हो जाए। तो उनके मन में तो बहुत ज़्यादा मुसीबत रहती है, बहुत ज़्यादा उनका मन भटका हुआ होता है। और ख़ास करके जो बड़े नेता होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं या पूरे <laughs> देश को चलाते हैं, तो उनका मन सोचिए कितना ज़्यादा विचलित होता होगा। तो ऐसे लोग जब कभी-कभी ध्यान के लिए चले जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा मन में जो कि गंदगी मिल गई है, तो उस गंदगी को शांत करने के लिए एकांत में हमें जाना पड़ता है। तो आपको मैं ये बिल-, बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि इसको शांत करने के लिए कि आप कहीं चले जाओ, जहाँ रह रहे हो घर में ही रह करके कहीं एक जगह पर बैठ करके थोड़ा 10 15 20 मिनट ध्यान लगाएं और फिर उस जो फ्रिक्वेंसी है 10 15 20 मिनट की, या फिर धीरे धीरे उसको आप घंटे भर में बदल सकते हैं। तो आपके जीवन के लिए 15-20 मिनट जो है बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं। तो आप 15-20 मिनट देखें तो देखिए बहुत मज़ा आएगा, रियली में बहुत इससे जो है आपको आनंद महसूस होगा। हम लोग जो है पूरी ज़िंदगी भर यही तो भागदौड़ करते हैं, कहीं भी जाने की कोशिश करते हैं कि भाई मुझे शांति मिल जाए, सुख मिल जाए, है ना। कामना भी करते हैं कि अरे उस आदमी को भी है सुख शांति मिल जाए या दुनिया में इस विश्व में शांति आ जाए। तो वो शांति तभी आ सकती है जब आपका मन शांत होगा। जब खुद का मन होगा शांत तो इस तो फिर क्या होगा कि हम उसी प्रकार से चीज़ों को देख सकेंगे। अक्सर क्या होता है कि जो वास्तविकता है उसको हम देख नहीं पाते हैं, जैसा है वैसा हम उसको देख नहीं पाते हैं, वो बहुत ज़्यादा मिलावट वाला बन जाता है। या तो हम उसको क्या करते हैं, मान लीजिए कोई चीज़ हमें दिखाई दे रही है, सुंदर दिखाई, जैसे कहते हैं कि ये सुंदर है, तो उसको हम देखते हैं तो और बढ़ा चढ़ा करके उसको सुंदरता के रूप में देख लेते हैं, क्योंकि हमारे उसके प्रति हमें बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है। तो वो वास्तव में क्या सुंदर है? तो सुंदर अगर हो तो हमेशा सुंदर रहने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कि मान लीजिए हमने कोई फूल देखा, गुलाब का फूल देखा, तो गुलाब पहली नज़र में लगता है कि बहुत सुंदर है। तो फिर जैसे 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 उसके नज़दीक जाते जाएंगे, फिर जैसे जैसे समय गुजरता जाएगा, फिर वो गुलाब जो है मुरझा जाएगा। आज जैसा वो कल नहीं दिखेगा, फिर परसों वैसा नहीं दिखेगा। अगर वास्तव में वो उसकी सुंदरता होती तो वो हमेशा वैसा ही रहता, मुरझाता नहीं, हमेशा वैसा ही रहना चाहिए था, बरसों बरसों तक रहना चाहिए था। तो ये क्या है कि हम सत्यता को जैसा है वैसा हम देख नहीं पाते हैं। दूसरा कि हमें कोई चीज़ ख़राब दिखी, कि मान लीजिए किसी ने हमको नुकसान पहुंचाया तो कहता बहुत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो हम उसको ख़राब ही देख लेते हैं और इतना ज़्यादा मन में बढ़ा लेते हैं, इतने ज़्यादा पुराने उसके विचारों को लेकर के आ जाते हैं कि उसने उससे ये कहा था, अमुक दिन मेरे से ये कहा था, तो बहुत सारी बातों को बढ़ा चढ़ा करके एक प्रकार से आग की ज्वाला की तरह बना लेते हैं। लेकिन वही व्यक्ति जिसको हम ख़राब मान रहे हैं वो क्या सबके लिए ख़राब है? ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोग उसके अच्छे मित्र होंगे, बहुत सारे लोग उसको पसंद करते होंगे। तो वास्तविकता वो नहीं है जो हम समझ रहे हैं। तो यही तो हमारी गलती है। तो इसलिए बौद्ध दर्शन के अनुसार कहा जाता है कि जितने भी हमारे विकल्प हैं वो सारे के सारे माया रूपी हैं। जो भी चीज़ें हम देख रहे हैं वो सारे के सारे माया रूपी हैं, केवल और केवल ये इल्यूजन्स के टाइप के हैं, सत्य वो नहीं होते हैं। तो सत्यता इसके पीछे है, है ना। जो सत्यता है वो इसके पीछे होती है। जब इसके अंदर हम बहुत ज़्यादा जांच पड़ताल करेंगे, गहराई से अगर हम सोचने की कोशिश करेंगे, तब वास्तव में समझ सकेंगे कि वास्तविकता इसकी क्या है। तो इसलिए हमें सबसे पहले जो ध्यान के लिए बताया जाता है कि ध्यान करना चाहिए। कभी भी आप कहीं भी जाओ, किसी भी पंथ में जाओ, कि आप थोड़ा सा ध्यान लगाइए, दस पंद्रह मिनट बैठिए, या कहीं कहीं तो कोई दस दिन तक पंद्रह दिन के शिविर होते हैं, क्योंकि उस मनोदशा को तभी आप समझ सकते हैं, उसको तभी काबू में कर सकते हैं जब आप थोड़े अपने मन को एक जगह पर लेकर के आ जाएं। जब आप एक जगह लेकर के आ जाएंगे उसके बाद ही एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसके बाद ही समझा समझ सकते हैं। एक दूसरे एग्जाम्पल ऐसे समझें, जब कोई क्लास है वहाँ पर अगर टीचर आता है तो टीचर ऐसा तो होता नहीं कभी कि आते ही एकदम से बच्चों को पढ़ाने लग जाए, ऐसा कभी भी नहीं होता है। हमेशा जब टीचर आएगा तो बच्चों को बैठाएगा कि बच्चे शांत हो जाओ, बैठ जाओ। तो वहाँ पर जो शांत होने का जो टीचर कहता है तो उसका अर्थ क्या है? शांत हो जाओ। तो शांत मतलब आप केवल और केवल शोर करना बंद कर दो, इतना नहीं होता है। तो आप मानसिक रूप से भी आप यथा स्थिति पर आ जाएं, आप उस क्लास में आ जाएं। शारीरिक रूप से तो पहुंच गए, लेकिन मन भी उस क्लास में लेकर आ जाएं। तो जब मन आप उस क्लास में लेकर के आ जाएंगे तो फिर क्या होगा कि और अच्छी तरह से आप समझ सकते हैं। तो इसलिए जो भी जहाँ भी अगर आप कोई अध्ययन कर रहे हों या कोई बिजनेस कर रहे हों या या पॉलिटिकल जो भी अपना करियर हो उसमें कार्य कर रहे हों, तो मन का शांत होना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जब आपका मन शांत होगा तो उसके माध्यम से आप कठिन से कठिन चीज़ों को सरल बना सकते हैं। अगर आपका मन अच्छा है, चित्त अच्छा है, तो आपको जो एक प्रकार से बुराई करने वाले भी एक दिन आपके मित्र बन जाएं, कहेंगे कि अरे हम लोग तो फालतू में उस व्यक्ति की निंदा कर रहे हैं, वो तो बहुत अच्छा व्यक्ति है। तो इसलिए हमेशा हमें ध्यान देना चाहिए कि कम से कम जितना हो सके उतने हम अपने इस मन के अंदर झांकने की कोशिश करें। दोस्तों, हमेशा हम बाहर की दुनिया में देखते रहते हैं, तो बाहर की दुनिया में देखते देखते हम इतना ज़्यादा आदी हो गए हैं कि आंतरिक दुनिया को हम भूल चुके हैं। तो आंतरिक दुनिया को जैसे ही आप पहुँचा पहचानोगे तो सब कुछ इसमें मिलेगा, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। जो बाहर देखने की कोशिश कर रहे हैं वो अंदर आप उसको जब झांकेंगे तो बहुत ज़्यादा तसल्ली मिलेगी, बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। इसलिए अपने जीवन को सार्थक बनाने के लिए थोड़ा समय ज़रूर निकालें। हम हमेशा और हमेशा बाहर के लिए, हमेशा और हमेशा बाहर के लिए देखते रहते हैं, करने की कोशिश करते हैं। इतने ज़्यादा हम व्यस्त हो जाते हैं कि कभी ये भी नहीं लगता है कि कि हम कर क्या रहे हैं, क्या हम वास्तव में अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। सुबह उठे तो फिर उसके बाद तैयार होकर के ऑफिस के लिए भागते हैं। ऑफिस में जाने के बाद या तो हमारा कोई बॉस होता है या हम किसी के लिए कार्य करते हैं। फिर हक थक हार करके घर आते हैं तो फिर इतने ज़्यादा थके होते हैं कि हम आते ही बेड पर पड़ जाते हैं। ज़िंदगी में कभी भी कहीं भी जाना पड़ जाता है, कभी रात में तो कभी दिन में, तो जैसा बुला लिया जाए उसी हिसाब से हमको जाना पड़ता है। तो वास्तव में हमें आकलन खुद करना चाहिए कि क्या हम अपनी ज़िंदगी को जी पा रहे हैं कि नहीं, हम कब जी रहे हैं। या तो हम ऑफिस के लिए जी रहे हैं, या तो हम दूसरे लोगों के लिए जी रहे हैं, या तो हम दुनियादारी में जी रहे हैं, या फिर हम दूसरे कार्यों में लगे हैं। इतना ज़्यादा हम अब इस दुनिया में आकर के भाग दौड़ में लगे हुए, लेकिन हम अपने लिए कब जी रहे हैं, कभी आकलन किया गया? कभी देखिए इस भाग दौड़ की दुनिया में आकर के जन्म लेने के बाद से जब से हमने होश संभाला है तब से लेकर के हम कब जिए हैं, क्या हम वास्तव में ज़िंदगी को जी रहे हैं? ये आपके लिए एक प्रश्न है और इस प्रश्न पर आप ज़रूर मंथन कीजिए, ज़रूर चिंतन कीजिए। नमस्कार, नमो बुद्धाय, टच the लिक।